Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं akash pandey और आप देख रहे हैं unique civil यानी मेक योरसेल्फ यूनिक। दोस्तों आपकी सबसे बड़ी क्वेरीज, आप काफी दिन से पूछते रहे हो कि सर ये push over analysis क्या होता है, हर इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है और हमें समझ नहीं आता है। इवन कई लोगों ने बोला था सर ये डायनेमिक एनालिसिस और स्टैटिक एनालिसिस में डिफरेंस क्या है, इसके कौन कौन से पार्ट होते हैं। तो पहली बात तो पहले डिफरेंस बताता हूँ। स्टैटिक एनालिसिस में क्या होता है कि एक्स और वाई में आप सिर्फ देखते हो क्या डिफॉर्मेशन आ सकता है, लेकिन जो डायनेमिक होता है उसे मोड्स पे देखते हो, मतलब एक नंबर मोड पे, मतलब जब बिल्डिंग इतना ट्विस्ट करेगी तो क्या होगा, इतना ट्विस्ट करेगी तो क्या होगा, इतना ट्विस्ट करेगी, मतलब ये क्या है मोड्स है, one two three four five six. तो ये डिपेंड करता है कितनी बड़ी बिल्डिंग है उतने मोड्स लगते हैं। इसके लिए मैं ब्रीफ में डिस्कस कर रहा हूँ जो हमारा मंडे को ट्यूटोरियल आने वाला है। उससे पहले अब स्टैटिक के भी दो पार्ट हैं और डायनेमिक के भी दो पार्ट हैं, ये आप क्लियर नहीं कर पाते हो कि दो पार्ट कौन कौन से हैं। तो स्टैटिक के दो पार्ट के बारे में पहले डिस्कस करता हूँ। एक होता है, इसका पहला पार्ट है लीनियर स्टैटिक एनालिसिस और एक होता है नॉन लीनियर स्टैटिक एनालिसिस। ये स्टैटिक एनालिसिस के दो पार्ट हैं, लीनियर एंड नॉन लीनियर। और उसके बाद डायनेमिक के भी दो पार्ट होते हैं, कौन से, लीनियर डायनेमिक एनालिसिस और एक होता है नॉन लीनियर डायनेमिक एनालिसिस। अब इसको हमको समझना पड़ेगा कि लीनियर डायनेमिक एनालिसिस और नॉन लीनियर डायनेमिक एनालिसिस में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले बोलता हूँ स्टैटिक के। स्टैटिक में आपने देखा होगा जो लीनियर एनालिसिस है, आपने कॉलेज में वही पढ़ा है। आपको कॉलेज में बताया गया था ना अर्थक्वेक एनालिसिस कैसे करते हैं, मैनुअली डिजाइन बेस ईयर निकालते थे, टाइम पीरियड निकालते थे, वो जो सब कुछ निकालते थे ना, वो था स्टैटिक एनालिसिस, ठीक है। और स्टैटिक में वो था लीनियर स्टैटिक एनालिसिस। और जो हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं पुश ओवर एनालिसिस, ये है नॉन लीनियर स्टैटिक एनालिसिस। क्या बोलते हैं इसको, नॉन लीनियर स्टैटिक एनालिसिस। क्या होता है थोड़ी देर में डिस्कस करता हूं। इसके बाद चलते हैं डायनेमिक में। अब डायनेमिक में आपने जो पढ़ा अभी या सुना होगा आपने लीनियर एनालिसिस। लीनियर एनालिसिस जो होता है उसको बोलते हैं रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम एनालिसिस। कई लोग सोच रहे हैं हाँ सर ये तो सुना है मैंने। लीनियर मतलब रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम एनालिसिस। तो ये नॉन लीनियर क्या होता है, टाइम हिस्ट्री एनालिसिस का नाम सुना आपने। टाइम हिस्ट्री एनालिसिस को बोलते हैं नॉन लीनियर स्टैटिक एनालिसिस। मतलब टोटल फोर मेथड्स है, कौन कौन सा, एक सिंपल आप मैनुअली कैलकुलेट करते हो स्टैटिक लीनियर एनालिसिस, एक आज मैं आपको बता रहा हूं पुश ओवर एनालिसिस, और डायनेमिक के दो पार्ट हैं, पहला है रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम मतलब लीनियर लीनियर एनालिसिस, और उसके बाद दूसरा है नॉन लीनियर एनालिसिस यानी टाइम हिस्ट्री एनालिसिस। अब आपको क्लियर हो गया होगा कि हमें यही चार पढ़ने होते हैं और ये चारों किससे रिलेटेड है, अर्थक्वेक से। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, अगर आपको और भी किसी टॉपिक के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए सिंपल लैंग्वेज में तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा कि सर ये वाला भी बताइए, डेफिनेटली बताऊंगा। बट आज का हमारा टॉपिक है पुश ओवर एनालिसिस। ये क्या होता है दोस्तों, ये कैलकुलेट करता है आपके स्ट्रक्चरल डिफॉर्मेशन को।
ये कैलकुलेट करता है कि स्ट्रक्चर में कितना डिफॉर्मेशन आ सकता है, कि अर्थक्वेक सर्टेन टाइम पे आता है, अर्थक्वेक कोई दिन भर तो आता नहीं है, किसी भी सर्टेन टाइम पे आ सकता है, और उस टाइम पे क्या स्ट्रक्चरल डिफॉर्मेशन होगी। मतलब ये बिल्डिंग के कैपेसिटी को चेक करता है कि कितना ये झेल पाएगा। और इसमें एक और अच्छी चीज होती है कि डिफॉर्मेशन आने के बाद वापस कितना आ पाएगा। वापस आना बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर वापस नहीं आया, क्योंकि स्ट्रक्चर को डिफॉर्म तो हो जाएगा अर्थक्वेक आते ही, बट वापस कितना आ जाएगा that is most important. तो वापस अगर अच्छे से नहीं आता है तो प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा, तब क्या होगा, बिल्डिंग आपकी टेढ़ी हो जाएगी और वो गड़बड़ हो जाएगा आपको। तो उसकी डक्टिलिटी बनी रहे इसके लिए हम लोग push over analysis करते हैं। उसके अलावा इसके लिए प्रिकॉशंस क्या लेते हैं हम लोग, इसमें हिंजेस प्रोवाइड करते हैं। हिंजेस प्रोवाइड करते हैं। हिंज कहाँ कहाँ प्रोवाइड करते हैं, हिंज कॉर्नर्स पे प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि डायरेक्ट उस पर इफेक्ट ना पड़े। जैसे कि मान लो ये आपका बीम है तो यहाँ पे हिंज प्रोवाइड कर दिया, अब क्या होगा अगर अर्थक्वेक आता है तो ये डायरेक्ट प्रेशर नहीं दे रहा है, ये हिंज के थ्रू प्रेशर दे रहा है, जिससे कि डिफॉर्मेशन होने के चांस कम रहे, प्लस जो हो जाए वो वापस आ सके। इसके लिए रेट्रोफिटिंग करते हैं। अगर रेट्रोफिटिंग के बारे में भी जानना है तो नीचे कमेंट करना, जिससे कि हम रेट्रोफिटिंग कर पाते हैं और हमारा स्ट्रक्चर सेव हो पाता है। मैंने सोचा है उसके लिए एक नया वीडियो डिस्कस करूंगा रेट्रोफिटिंग के बारे में। मुझे थोड़ी सी आप लोगों से एक शिकायत भी है, क्योंकि जब मैंने ज़्यादा बड़ी वीडियोस बनाई है तो आप लोग वहाँ पर परसेंटेज दिखता है कि कितना आप लोग सुनते हो, तो बहुत कम लोग होते हैं, मतलब कि कुछ लोग तो बस क्लिक करके चले जाते हैं। उससे क्या होता है, मैंने कई बार आपको डिस्कस किया है कि यार सी पी एम गिर जाता है, इसलिए अब आप लोग यही चाहते हो तो मैं छोटे वीडियोस बनाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है, बट छोटे वीडियोस में अपने टॉपिक्स कवर नहीं हो पाते हैं, इसलिए हमें कम से कम दस पंद्रह मिनट तो लगता है। लेकिन दस पंद्रह मिनट के वीडियोस में लोग पूरा नहीं सुनते हैं, उससे सी पी एम गिर जाता है। So please kindly request to you कि यार इतना कर दो कि सुन लिया करो, बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट आपको देता हूँ। ये सब कंटेंट मैं आपको क्या बताऊँ, मैंने खुद भी बहुत से पैसे देख के फॉरेन वाले जो, क्योंकि इंडियन तो मुझे इतने अच्छे कोई दिखे नहीं कि जिससे मैं सीख सकूँ, तो फॉरेन के कुछ टीचर्स थे, मैंने उनसे सीखा है। तो थोड़ा सा समझा करो इस चीज़ को कि यार वीडियो को कंप्लीट देखा करो। और मैं रेट्रोफिटिंग भी बताना चाहता हूँ, बट उसके लिए मैं एक दूसरा वीडियो रखने वाला हूँ, क्योंकि इस वीडियो को मैंने देखा कि वॉच टाइम जब प्रॉब्लम होती है तो मेरी टीम बोलती है सर आप इतना बड़ा क्यों बनाते हो जब आपको पता है रिजल्ट ऐसे रहता है। तो सो प्लीज़ कोशिश करिए। लेकिन push over analysis मुझे लगता है आपको क्लियर हो गया होगा क्या है ये। ये स्ट्रक्चरल डिफॉर्मेशन को रोकता है, ये बिल्डिंग की कैपेसिटी को चेक करता है कितना झेल पाएगी, और डिफॉर्मेशन होने के बाद वापस लाने की कोशिश करता है। और उसके लिए क्या करता है, ये प्लास्टिक हिंजेस प्रोवाइड करता है अपने बीम्स के कॉर्नर्स पे, ठीक है, जिससे कि उस पर डायरेक्ट इफेक्ट न पड़े, और ये काफ़ी सेफ्टी के साथ आपको करना पड़ता है। तो ये सब एनालिसिस हम क्यों कर रहे हैं, सारा एनालिसिस मतलब चाहे स्टैटिक लीनियर चाहे नॉन लीनियर, अभी जो मैंने बोला push over analysis, और चाहे डायनेमिक चाहे रिस्पॉन्स, ये सब हिस्ट्री सॉरी टाइम हिस्ट्री, ये सब चीज़ें क्यों की जा रही हैं? ये सब चीज़ें की जा रही हैं सिर्फ और सिर्फ सेस्मिक एनालिसिस के लिए, बिल्डिंग को सेफ रखने के लिए, क्योंकि यही एक कॉज है जो कि अचानक से आता है और जिसको सेव करना बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत टफ होता है। और अगर आप लोग एमटेक कर रहे होंगे या किए होंगे तो आपको पता होगा कि डायनेमिक एनालिसिस एक सब्जेक्ट है पूरा का पूरा, आ, उसके लिए भी मैं ट्राई कर रहा हूँ। तो ज़रूर आप लोग मंडे को जो हमारा ट्यूटोरियल ट्यूटोरियल आने वाला है उसको कोशिश करिए कि परचेस करिएगा। बहुत ही आ, लेवल में मैं जाके उसको डिस्कस कर रहा हूँ, उसी का एक पार्ट था जो ये push over analysis था, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ इसको एक्सप्लेन कर लिया जाए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको रेट्रोफिटिंग चाहिए या आपको लगता है कि मैं कोई और टॉपिक मीन्स डायनेमिक में चाहे टाइम हिस्ट्री या रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम के बारे में इंट्रोड्यूस करूँ आपको, तो प्लीज़ नीचे कमेंट करिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।